सभी को मेरी प्यार भरी नमस्ते। आज मैं आपको बताऊंगी, अगर आप लोग हिमाचल आएँ तो हिमाचली बोली में आप किस तरीके से कन्वर्सेशन करें, किस तरीके से पूछें, किस तरीके से जवाब दें। पहले मैं हिंदी में उस चीज़ को बोलूँगी, फिर हम उसको हिमाचली में बोलेंगे। हिंदी में और हिमाचली में थोड़ा सा ही फ़र्क है, ज़्यादा नहीं है। वैसे तो अदर स्टेट के लोग भी बहुत दिल से बात करते हैं, लेकिन हिमाचली कुछ ज़्यादा ही दिल से भावुक होते हैं और बहुत ही प्यार से बात करते हैं, अपने शब्दों के ऊपर वो तवज्जो देते हैं। तो आप मेरे स्लैंग को समझने की कोशिश करें, सिर्फ स्लैंग का ही फ़र्क आता है, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आप हिमाचल आए किसी के घर और आप किस तरीके से सबसे पहले हम मिलते हैं, तो हम हिंदी में बोलते हैं नमस्कार जी। तो हम इसी चीज़ को बोलेंगे हिमाचली में राम राम जी। नमस्ते भी बोल सकते हैं आप, राम राम भी बोल सकते हैं आप। फिर हम पूछते हैं और सुनाओ, ठीक ठाक हैं, या और सुनाओ कैसे हैं। होर सुनावा ठीक ठाक है, होर सुनावा ठीक ठाक है। तो ये फ़र्क है पहले वाला हिंदी में और दूसरे वाला हिमाचली में। हाँ जी सब ठीक हैं जी, हाँ जी सब ठीक हैं जी हिंदी में हम बोलेंगे। तो हम पहाड़ी में बोलेंगे सब बढ़िया है, ठीक ठाक है सब, बढ़िया है सब। तो एक सेंटेंस में अगर बोलना हो तो सब बढ़िया है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कब आए हिंदी में। हम हिमाचली में बोलेंगे के बे आए, के भे, के बे आए। तो अगर क्वेश्चन पूछा है तो जैसे मैं आंसर करूंगी आज ही आई, आज ही आई हिंदी में। और हिमाचली में हम बोलेंगे ए बे आई, हुण थोड़ी देर पहले आई थी, हुण थोड़ी देर पहले आई थी, या ए बे आई, दोनों सेम ही चीज़ें हैं। कब जाएंगे घर, कदी जाना घर आजो, मतलब वापस कब जाएगी, ससुराल से मायके आई हूँ ना, तो कब जाएगी। कदी जाना घरो वापस, कदी जाना घरो वापस। अगले हफ्ते जाऊंगी हिंदी में हम इस तरीके से बोलेंगे। और हम हिमाचली में बोलेंगे जाना अगले हफ्ते, जाना अगले हफ्ते। घर पर सब कैसे हैं हिंदी में, और पहाड़ी में बोलेंगे घरा सब केड़े, ठीक ठाक है। मतलब हम शब्दों को खींचते हैं, केड़े, कैसे को बोलेंगे केड़े।
आओ बैठो। आवा ता बैठी लवा घड़ी भर। आवा ता बैठी लवा घड़ी भर। चाय पानी पी लीजिए। चाह पानी पी के जावा। चाह पानी पी के जावा, है ना। इस तरीके से हम बोलेंगे। आप समझ रहे होंगे पहाड़ी और हिंदी का फर्क। तबीयत कैसी है? ठीक है? जिउ केड़ा? ठीक आ कि नहीं? तबीयत को हम पहाड़ी में बोलते हैं जिउ। और आंसर आएगा, तबीयत तो ठीक है जी। जिउ भी ठीक ही आ। जिउ भी ठीक आ। जिउ मतलब तबीयत, भी ठीक हा। आजकल क्या कर रहे हो? क्या नुआड़ी रा आजकल? नुआड़ी रा मतलब क्या कर रहे हैं, कुछ नया क्या कर रहे हैं भाई? तो कुछ नहीं, ऐसे ही घर के छोटे मोटे काम, और क्या, पूरा दिन ऐसे ही बीत जाता है। कुछ नहीं, यही बेले काम घरा रे मुकदे ही नहीं है, भ्यागा ते सांझ हुई जाई, पता ही नहीं चलदा। जांगो राम नहीं आ बोले, बोलने काम ही नहीं आ, कुछ एड़ा जे बोला है। तो इस तरीके से हम डेली रूटीन की जनरल कन्वर्सेशन कर सकते हैं। इसमें आप डिफरेंस भी समझ रहे होंगे और आगे मैं और वीडियो में आपको और ज़्यादा लेसन्स के बारे में बताऊंगी इसके। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और subscribe ज़रूर करें। कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें और ये भी ज़रूर बताएं कि आपको किस तरह की वीडियो ज़्यादा चाहिए, ताकि मैं उस तरीके की वीडियो आप तक पहुंचा सकूं। रही ता फेरी राम राम।